hairstyling wax है, सीरम है, ऑयल्स हैं, क्ले है, पोमाड है, पाउडर्स आते हैं, फिर सी सॉल्ट स्प्रेज आ गए। भाई बहुत कन्फ्यूजन है। तो मैंने ना over these few years I understood कि ये प्रोडक्ट चाहिए, इसको सिंप्लीफाई करा। और एनवायरमेंटली में जो मेरा mensgrooming ब्रांड है, हमने यही करा है भाई। We have simplified the products, gone back to the basics. जितने की ज़रूरत है बस वही यूज़ करो। फालतू के प्रोडक्ट्स ना तो खरीदने हैं ना अपने ग्रूमिंग रूटीन के अंदर इंक्लूड करने हैं, क्योंकि वो कॉम्प्लिकेशन बढ़ाते हैं और फिर आप छोड़ देते हो इवेंचुअली उनको। भाई अगर आप स्ट्रगल कर रहे हो to find that perfect hair styling product for your hairstyle, तो आप अकेले नहीं हो। ब्रांड्स ने एक्चुअली इतना कॉम्प्लिकेट कर दिया है ना इस universe of hair styling products को कि बंदे को समझ में नहीं आता। मैंने भी जब अपनी hairstyling और beard स्टाइलिंग की जर्नी शुरू करी थी ना, मैं कंफ्यूज हो जाता था यार। तो आज इस वीडियो में मैं आपको वो सिंपल से 4 hairstyling के प्रोडक्ट्स बताने वाला हूँ जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, जो आपकी ग्रूमिंग किट के अंदर होने चाहिए और डेली रूटीन में उनको ऐड कर सकते हो आप। क्योंकि ब्रो देखो, जैसे अब मेरा जो hairstyle आपको दिख रहा है, ये सिर्फ हेयर कट करने से बात बनेगी नहीं, आपको एक स्टाइलिंग प्रोडक्ट यूज करना पड़ेगा ताकि वो हेयर कट जो है वो मेंटेन रहे, उसकी जो वाइब है, स्टाइलिंग है, वो बढ़िया से दिखे, you know it's last throughout the day. अब इस वीडियो में आप मेरे को देख रहे हो, अगर मैंने ये hairstyle नहीं करे होते तो ये फ्लैट होते, बिल्कुल एकदम नीचे बैठे हुए होते, चंपू सा लगता मैं, है ना। सो थोड़ा सा एफर्ट करना ज़रूरी है। I know it's complicated and बड़ा टाइम लगता है, बट अगर आपने एक अच्छा हेयर कट कराया है और आपको hairstyling प्रोडक्ट के बारे में नहीं पता, सैलॉन से बाहर निकलते हुए फोटो जो आप लेकर आए थे वो किसी काम की है नहीं। बहुत सिंपल सी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, ताकि आपका hairstyle एकदम रॉकिंग किकैस दिखे और आप सिंपली उसको स्टाइल कर पाओ। सबसे पहला प्रोडक्ट जो मैं आपको बताने वाला हूँ ना, वो है भाई एक hair and beard serum. Environmentally में हमने ना एक हेयर एंड beard सीरम बनाया है। वो क्यों? क्योंकि लोग ऑयल्स रेकमेंड करते हैं, यूज़ करते हैं बालों के लिए, beard के लिए, दोनों के लिए। तो उससे क्या होता है ना कि एक तो चिपचिपाहट होती है आपके बालों के अंदर, वो बाल फ्रीजी हो जाते हैं, फिर वो क्या है चिपक के बैठ जाते हैं एंड वो एक चंपू सी लुक आने लग जाती है, which is not needed. इस वजह से लोगों ने ऑयल लगाना छोड़ ही दिया था। मैंने शुरू में लगाता था, beard पे भी लगाता था, बालों पे भी, पर धीरे धीरे छोड़ दिया, वो आदत ही छूट गई। तो उसकी वजह से भी ड्राइनेस, डैंड्रफ, फ्लेकीनेस, इचिंग, ये सारी प्रॉब्लम्स आने लग जाती हैं। सो एक बेस सेट करना ज़रूरी है। Use a hair and beard serum. अब सीरम क्या है ना, ये एक advanced and DNA wise aesthetically improved version है ऑयल्स का। सारे प्रोज हैं इसके अंदर, सारे इफेक्ट्स प्रॉपर जो ऑयल से मिलते हैं वो बेनिफिट्स आपको इसमें भी मिलेंगे, बट कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। Now what do I mean when I say side effects? Frizziness नहीं होती, आपके बाल चिपकेंगे नहीं, हैवीनेस फील नहीं होती, वो ब्लोटिंग ऐसे कि यार कितने भारी से लग रहे हैं बाल, अजीब हो रहा है, फीलिंग नहीं आ रही अच्छी। ऐसे जब आप फिंगर्स रन करते हो अपने बालों में या beard के अंदर तो वो ऑयलीनेस, स्टिकीनेस नज़र नहीं आती। तो ये मेजर बेनिफिट्स होते हैं एक सीरम यूज़ करने के। अब इसके प्रोज क्या हैं? ये बेसिकली जब आप कोई हीट वाला प्रोडक्ट यानी स्टाइलिंग के लिए जब आप एक हेयर ड्रायर यूज़ करोगे ना, तो उसकी हीट आपके बालों को और beard को डैमेज करती है। तो ये उससे पहला लेयर ऑफ प्रोटेक्शन बन जाता है और वो डैमेज के इफेक्ट को मिनिमाइज कर देता है। सो वेरी इंपॉर्टेंट that जब भी आप स्टाइलिंग करने वाले हो, पहले आप एक हेयर एंड beard सीरम को अपने बालों की रूट्स में और बालों के ऊपर, beard पे भी अगर आप कर रहे हो तो रूट्स में और beard के ऊपर लगाओ इसको।
क्योंकि जो नीचे का सरफेस है ना, वहाँ पे हाइड्रेशन ज़रूरी है। बाल वहाँ से ग्रो करता है तो नीचे के न्यूट्रिएंट्स लेके निकलता है और फिर वहाँ पे दोबारा न्यूट्रिएंट्स को रिप्लेनिश करने की ज़रूरत पड़ती है। So you guys can check out the Environmanly hair and beard serum, website पे हमारे मिल जाएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्टली जाके बाय कर सकते हो। नेक्स्ट है hair and beard wash and conditioner. And why am I including this in a styling product? क्योंकि यार अगर आपके बाल ठीक से वॉश और कंडीशन नहीं हुए ना नहाते और when you taking a shower at that point of time, तो वो बाउंस नहीं मिलेगा आपको, वो बेस नहीं मिलेगा to style your hair properly. तो again there is a combo that we created and it's called a beginner hair and beard care bundle, जिसके अंदर आपको एक wash and conditioner, shampoo and conditioner है उसके अंदर बालों और beard दोनों के लिए, और साथ ही एक हेयर एंड beard सीरम, इसका एक कॉम्बो है और उस पर अभी डिस्काउंट भी चल रहा है। We got some 50% discount going on with the upcoming season that's coming for festival. तो प्लीज़ आप वो चेकआउट करो एंड उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। ये दोनों प्रोडक्ट्स आपकी लाइफ को सिंप्लीफाई करते हैं, तो आपके प्रोडक्ट्स कम हो गए, आपको बालों के लिए शैम्पू, beard के लिए शैम्पू, कंडीशनर ये नहीं चाहिए। साथ ही साथ आपके ऑयल्स खत्म हो गए, आपको बालों और beard के लिए अलग से सीरम नहीं चाहिए, एक ही सीरम it's good enough. तो आपने पहले बाल धो लिए और उसके अंदर वॉश एंड कंडीशन हो गया, फिर आपने सीरम लगा लिया, now you ready to style your hair, है ना। तो अब एक बेस बन जाएगा स्टाइलिंग के लिए। अच्छा, फिर आता है भाई एक सी सॉल्ट स्प्रे। अब ये क्या करता है, सी सॉल्ट स्प्रे बेसिकली समुद्र के पानी के अंदर जो सॉल्ट मिलता है ना, उसको एज अ बेस यूज़ करते हैं इसके अंदर with water, and this adds texture and volume to your hair. अब मेरे बाल जो है वो बहुत लाइट हैं, तो इसके अंदर थोड़ा सा वॉल्यूम और टेक्सचर की जरूरत पड़ती है, वरना मेरा स्कैल्प नजर आने लग जाता है। तो सी सॉल्ट स्प्रे वहाँ पे हेल्प करता है। तो पहले मैंने सीरम लगा लिया, उसके बाद मैं सी सॉल्ट स्प्रे को स्प्रे करता हूँ अपने बालों के अंदर, and then I start styling with a hair dryer. तो हेयर ड्रायर क्या करेगा, एक तो वो जब सूखने लगता है बाल तो थोड़ा सा उसके अंदर वॉल्यूम और टेक्सचर आ जाएगा, और साथ ही साथ थोड़ी सी शेप और बाउंस मिल जाता है, हाइट ऐड होती है, वरना वो फिर बाल ऐसे नीचे चिपटे से रहते हैं। तो वो हेयर ड्रायर की हेल्प से आपको उसको बाउंस और एक स्टाइलिंग ऐड करने के लिए हेल्प मिलती है। और जब आप एक हेयर ड्रायर से स्टाइल कर रहे हो तो एक राउंड ब्रश का इस्तेमाल करो, वो जो पतले ब्रिसल्स वाली ब्रशेज आती हैं, कोम्स आती हैं, उनको मत यूज़ करो, उससे आपके बाल भी टूटते हैं and it's not recommended any more. वो यार बहुत पुराने ज़माने से यूज़ होती हुई आ रही है। राउंड ब्रश यूज़ करो, 1 इंच डाया का ईजिली मिल जाती है, ब्लिंकिट पे मिल जाएगी या क्लोजेस्ट मार्केट में कहीं पे मिल जाएगी आपको। Please use that, I highly recommend. Styling में आपको बहुत हेल्प होगी इससे। अच्छा, अब आपने स्टाइल कर लिया बालों को, अब आपको अपना hairstyle के हिसाब से भाई होल्ड लेकर आना है बालों के अंदर, ताकि आपका जो दिन भर वो स्टाइल है वो वैसा ही रहे, है ना। तो जेल्स तो मैं डेफिनेटली रिकमेंड नहीं करता, but depending on the kind of hair style that you are now going for, for example मेरे जो अभी आपको बाल दिख रहे हैं, right, so this is a modern mullet that I am trying on my hair. पीछे अभी बाल ग्रो हो रहे हैं और ऊपर के बाल तो जैसे हैं वो हैं ही वहाँ पे, उसमें थोड़ी सी हाइट ऐड हो गई, सी सॉल्ट स्प्रे से थोड़ा वॉल्यूम और टेक्सचर आ गया। अब इनको होल्ड देने के लिए मैं एक हेयर पेस्ट यूज़ करता हूँ, hairstyling paste. Clay और hairstyling पेस्ट काफ़ी सिमिलर प्रोडक्ट्स हैं, तो कोई भी एक यूज़ कर सकते हो आप।
अब वाई स्टाइलिंग पेस्ट? Because इससे मैट फिनिश मिलता है मेरे बालों को और एक होल्ड मिलता है। अभी बाल जैसे अभी ऊपर खड़े हुए हैं तो ये ऐसे ही रहेंगे पूरे दिन, है ना। तो इससे क्या होता है कि एक लुक मेंटेन होता है एंड स्टाइल थ्रू आउट मेंटेन हो जाता है। वहीं अगर आप एक इसमें हेयर वैक्स लगाते हो that can also work. Similar products हैं, थोड़ा सा I think clay is a more advanced version जो मुझे लगता है थोड़ा सा स्टाइलिंग में बेटर भी लगता है और उसका जो इंग्रीडियंट्स है वो नीचे ना एक लेयर नहीं बनाता। वैक्स क्या करता है, वो नीचे आके सेटल हो जाता है और आपके स्कैल्प के ऊपर ना बिल्डअप करना शुरू कर देता है, इसलिए वैक्स मैं रेकमेंड नहीं करता। Hair styling clays are much better और paste is much better. And gel तो बिल्कुल यूज़ मत करो भाई, वो अल्कोहल बेस्ड प्रोडक्ट होते हैं, क्विक ड्राइंग, चीप फॉर्मुलेशंस होती हैं, आपके बालों को डैमेज करती है, आपके स्कैल्प को भी डैमेज करती है। So I just don't recommend. और स्कूल कॉलेज में जिन बच्चों के पास पैसे नहीं है वो उस टाइम पे यूज़ करता था मैं, तो अब I don't recommend. अब जैसे जैसे आपकी लाइफ में प्रोग्रेस कर रहे हो, please start investing in good quality products ताकि आपके बालों की, beard की क्वालिटी मेंटेन होती रहे लाइफ लॉन्ग। एंड अगर आप slick back hairstyle try करना चाहते हो या क्लासिक साइड पार्ट ट्राई करना चाहते हो तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हो एक पॉमार्ड। अब पॉमार्ड भी दो तरह की आती थी, पहले ग्रीस ऑयल वाली पॉमार्ड आती थी और अब वाटर बेस्ड फॉर्मुलेशंस आ गए हैं which are much more easier to clean. Pomades पहले अगर आपने देखा होगा एल्विस प्रेस्ली का hairstyle था, वो ग्रीस वाली ऑयली पॉमार्ड्स यूज़ करते थे। अब क्या है, धीरे धीरे with science evolve, products evolve हुए टेक्नोलॉजी की हेल्प से, साइंस की हेल्प से, तो वाटर बेस्ड फॉर्मुलेशंस आ गए जो कि काफ़ी ईजी हैं टू स्टाइल। एंड then आपने उसके अंदर अपना कोम से उसको पीछे की तरफ कर दिया तो वो आपको वहीं की वहीं मेंटेन, उसको थोड़ा सा हार्डन कर देता है और वैसी शेप में मेंटेन हो जाता है throughout the day. And when you are taking that thing out of your hair, तो थोड़ा सा पानी लगाया आपने, वो वॉश ऑफ हो जाता है easily. So that just goes out from your hair, वो चिपकता नहीं है, राइट। सो ग्रीजी इफेक्ट नहीं देगा आपको। सो ये product depending on your hair style आप यूज़ कर सकते हो, या तो हेयर क्ले या फिर आप यूज़ कर सकते हो एक pomade. So these are the simple and most effective hair styling products that you can use. ज़्यादा ज्ञान नहीं है इसके अंदर और कॉम्प्लिकेटेड रूटीन्स नहीं है। इसको आप अपना जब स्टाइलिंग करनी हो ना तभी यूज़ करो। I don't recommend कि हर रोज़ आप इन प्रोडक्ट्स को अपने बालों में लगाओ, क्योंकि यार देख कहीं ना कहीं कोई भी प्रोडक्ट आप लगा रहे हो तो उसका डैमेज तो होता ही है, अनलेस they are natural, क्योंकि hair and beard serum natural product है, उसमें कुछ ऐसा नहीं है कि आपको डैमेज करेगा वो। But sea salt spray don't recommend using it every day. Styling paste और क्ले और pomades I don't recommend using them every day. हाँ, कोई बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, डेट पे जा रहे हो या फिर कोई क्लाइंट मीटिंग है, बाहर जाना है तो ज़रूर लगाओ, बट डेली बेसिस मत लगाओ। जैसे अब मेरी ये आपको बाल दिख रहे हैं, मैं रोज़ ऐसे नहीं करके बैठता, ऑफिस आता हूँ नॉर्मल बाल होते हैं मेरे, सिर्फ एक हेयर एंड beard सीरम लगाता हूँ और छोड़ देता हूँ उनको, कुछ नहीं करता मैं। और जब आप एक पॉमार्ड या फिर आप एक क्ले लगा रहे हो तो उसका तरीका ये है कि आपको अपनी फिंगर्स के अंदर ना थोड़ा सा प्रोडक्ट अपनी फिंगर्स में लो और उसको अपने हैंड पे पूरा रब कर लो और फिर रब करके इवन एप्लीकेशन करो अपने बालों पे। ऊपर लगाना है, नीचे रूट्स में नहीं जाना है आपको, सिरम आपको रूट्स तक पहुंचाना है, प्रोडक्ट को आपको रूट्स तक नहीं पहुंचाना है, वो ऊपर ऊपर रहता है और आपके बालों को होल्ड वहीं पे करके रखेगा वो। ऑलराइट, तो जो complicated universe of hair styling products है वो बहुत सिंपल कर दिया है मैंने, और एनवायरमेंटली भी हमारी यही कोशिश रही है कि लाइफस्टाइल को सिंपल करो और सस्टेनेबल बनाओ यार, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो चीज़ आप सिंपली कर पाओगे, ईजिली कर पाओगे 2-4 मिनट में, वो आप रोज़ कर लोगे, वरना फिर आप करोगे ही नहीं, वो छोड़ देते हो, आप क्विट कर देते हो। सो then you like यार क्या इतनी मेहनत करनी है। So this makes it easy and अब आपको पता चल गया है कि कौन से प्रोडक्ट यूज़ करने हैं, तो उनमें आप इन्वेस्ट करो। और प्लीज़ यार थोड़े पैसे इन्वेस्ट करना सीखो अच्छे क्वालिटी प्रोडक्ट्स के अंदर, वरना ये थोड़े चीप प्रोडक्ट्स जो आप खरीदते हो ना, इवेंचुअली आपके बालों को डैमेज करेंगे, beard को डैमेज करेंगे, फिर you will have to look for more expensive solutions. So please don't be cheap in the early days, otherwise you'll pay heavily in the later days. तो अगर आपको अब hairstyling product समझ में आ गए हैं और आपको कंफ्यूजन है कि यार मैं कौन सा hairstyle choose करूं, तो इसके लिए मैंने ना एक गाइड बनाई है और उसके अंदर सारी चीज़ें डिटेल में लिखी हुई है, जिसके अंदर आपका hairstyle आपकी फेस शेप के हिसाब से हमने डिज़ाइन करके दिया है, तो उसको आप डाउनलोड कर सकते हो। नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। And I've also made a video on this. I'll see you guys in that next video. Check it out. Until then, remember, life is more fun when you are at the top of your game.